अगला, Pooja tried to explain the problem but soon she tied herself in knots. Knots आप गांठ को कहते हैं, अब tied herself in knots. Sentence से पढ़िए कि पूजा ने प्रॉब्लम को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी, पर थोड़ी देर बाद ये समझ में आया कि पूजा ने अपने आप को ही, शी Tied herself, उसने अपने आप को नॉट्स में फंसा लिया। तो जब आप अपने आप को नॉट्स में फंसा लिए तो यानी खुद ही उलझ गए। ये देखिए इमेज देखिए, ये गांठ है, नॉट। तो नॉट में फंस जाने का मतलब यही तो हुआ कि आप उलझ गए हैं, और जब आप उलझ गए हैं तो इसका क्या मतलब हुआ कि become very confused when you are trying to explain something. यही होना चाहिए भाई, जो आप ऑप्शन चूज़ करेंगे वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग ही तो चूज़ करेंगे। पहले में लिखा है मेक नो प्रोग्रेस इन एन आर्ग्यूमेंट और डिस्कशन। सर आर्ग्यूमेंट हो ही नहीं रहा था, डिस्कशन हो ही नहीं रहा था, वो तो पूजा ही प्रॉब्लम को एक्सप्लेन कर रही थी, तो उसी में वो फंस गई, तो she became confused while trying to explain something. यही होना चाहिए, राइट? यही होगा। Won't modify an opinion और agree to even small changes that another person wants. इसका मतलब है कि जो भी, अ, विचार है, जो भी राय है, उसको ज़रा भी मॉडिफाई नहीं किया जाएगा, बिल्कुल भी चेंजेस नहीं किए जाएंगे। नहीं, be forced to explain your actions and probably punished. जब आपसे कहा जाए कि आप अपनी हरकतों को, अपनी घटनाक्रमों को, जो आपने काम किए हैं उन्हें एक्सप्लेन करें और आपको पनिश किया जाएगा। नहीं, सिंपल सा क्वेश्चन था, if you got tied up in knots, इसका मतलब है कि आप फंस गए हैं, तो टू बिकम वेरी कंफ्यूज्ड।